हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल TrainTrain में। जी हाँ दोस्तों, बिहार की एक और इंटरसिटी को अब इंडियन रेलवे चलाने वाला है। कौन सी होगी ये इंटरसिटी, आज के वीडियो में हम बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक शेयर करिए और ऐसे ही Railnews के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहिए। तो दोस्तों, सोमवार से चलने वाली है dhanbad Patna इंटरसिटी। Patna से बुकिंग शुरू, dhanbad यात्रियों को अभी टिकट के लिए करना होगा इंतज़ार। सवा साल से ज़्यादा इंतज़ार के बाद 5 जुलाई से dhanbad से Patna जाने वाली इंटरसिटी एक्सप्रेस को चलाने की घोषणा हुई है। गुरुवार को ही रेलवे ने इस ट्रेन की अधिसूचना जारी कर दी है, पर 48 घंटे बाद भी इस ट्रेन में टिकटों की बुकिंग शुरू नहीं हो सकी है। सोमवार की सुबह आठ बजकर पाँच मिनट पर ट्रेन खुल जाएगी। अब तक टिकट नहीं मिलने से यात्रियों को आरक्षण केंद्र से मायूस लौटना पड़ रहा है। इससे पहले dhanbad से डेहरी ऑन सोन जाने वाली इंटरसिटी की बुकिंग भी काफ़ी लेट खुली थी। ट्रेन चलने से कुछ घंटे पहले ही उसकी बुकिंग खुली थी। दोस्तों, jasidih, jhajha, kiul, Jamui, Luckeesarai के लोगों को अब ये सीधी ट्रेन मिल चुकी है। और दोस्तों, इस ट्रेन का एक स्टॉपेज को हटा दिया गया है जिसका नाम है barhiya. जी हाँ दोस्तों, barhiya स्टेशन पर अब ये ट्रेन नहीं रुकेगी, तो barhiya वासियों के लिए ये ट्रेन जो है वो नहीं मिली है। उनके लिए एक ये खबर सही नहीं है कि ये ट्रेन जो है उनके स्टेशन पे नहीं रुकेगी, बाकी सारे स्टेशनों पर ये गाड़ी रुकेगी। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों। और जो लोग मेरे वीडियोस को देखते हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, वीडियोस को देख लेते हैं, तो दोस्तों कृपया आपसे अनुरोध है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और ऐसे ही मोटिवेट करिए ताकि मैं आप लोगों के लिए और अच्छी अच्छी Railnews पूरे भारतवर्ष से लेकर आता रहूँ।